Hello everyone, welcome all of you to this session. आज इस 10 मिनट सीरीज के अंदर मैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए लेके आ गई हूँ फ्रॉम लॉजिकल रीजनिंग। एंड आज लॉजिकल रीजनिंग के अंदर we will be covering Indian logic का एक important topic which is types of praman. Praman के ऊपर आज हम डिस्कशन करने वाले हैं एंड कितने टाइप्स के प्रमाण होते हैं, there are 6 types of praman. तो इसी को आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। Let's start. प्रमाण के ऊपर बात करने से पहले, इसके टाइप्स के बारे में बात करने से पहले प्रमाण होता क्या है उसको हम उसकी बात करते हैं। प्रमाण is a means of valid knowledge, मतलब एक वैलिड नॉलेज क्या है, that is प्रमाण। प्रमाण का मतलब होता है कि हमें एक सही ज्ञान कहाँ से मिलेगा, right. So it is a means of valid knowledge, एक ट्रू नॉलेज कहाँ से मिलेगी। तो अलग-अलग स्कूल ने अलग-अलग प्रमाण पे बिलीव किया। 6 टाइप्स के प्रमाण होते हैं। The first प्रमाण इज प्रत्यक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण बोलता है कि वो नॉलेज जो हमें हमारे सेंसरी ऑर्गन से मिल रही है वही एक ट्रू नॉलेज है। मतलब आपका प्रत्यक्ष प्रमाण कहता है कि हम किसी भी और बात पे बिलीव नहीं करेंगे, किसी भी और बात को हम एज अ ट्रू नॉलेज नहीं लेंगे। Only we will take the, uh, the प्रत्यक्ष, that is जो हमने अपने सेंस ऑर्गन से खुद चीजों को परसीव किया है वही हमारे लिए ट्रू नॉलेज होगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप आग के बारे में समझना चाहते हो ना, आपने आग खुद अपनी आँखों से देखा, आपने खुद देखा, आपने समझा कि आग कैसी है, वही आपके लिए ट्रू नॉलेज होगी। किसी ने आपको बताया आग क्या है, आग कैसे होती है, that is not true knowledge. अगर आप आग के बारे में जानना चाहते हो तो आप आग को खुद देखो, ये प्रत्यक्ष प्रमाण है कि वो नॉलेज हमारे लिए ट्रू नॉलेज होगी जिसको हम खुद अपने सेंस ऑर्गन से परसीव करेंगे। नेक्स्ट आपका अनु-, अ, नेक्स्ट प्रमाण आता है अनुमान, इन्फरेंस। जिस चीज के बारे में आप पहले से जानते हो उसके बेसिस पे आज आप एक अनुमान लगा रहे हो, मतलब एक इन्फरेंस बना रहे हो। तो अनुमान is basically, अ, जो चीज हमें पता है पहले से, हमने आग देखा, आग में हमने देखा धुआँ होता है, आज आप धुआँ देख रहे हो और आपको मालूम है कि हमने धुआँ कहाँ पे देखा था, जहाँ पे हमने आग देखी थी वहाँ धुआँ देखा था। तो दूर आज कहीं आप धुआँ देख रहे हो तो आपको पता चल गया वहाँ जरूर आग होगी। तो अनुमान कहता है जिस चीज का हमें प्रत्यक्ष है उस प्रत्यक्ष के बेसिस पे आज हम जो चीज देख रहे हैं उसके बेसिस पे हम एक कंक्लूजन पे आ सकते हैं। ये आपका अनुमान कहता है। मीनिंग ऑफ the word मतलब आफ्टर नॉलेज। अनुमान का मतलब है आफ्टर नॉलेज, that means ये सेकेंडरी नॉलेज है, वो नॉलेज जो हमारे प्रत्यक्ष को फॉलो करती है। हमें इस चीज का प्रत्यक्ष है, ये चीज हमने ऑब्जर्व करी है, हमने देखा हुआ है, एंड उस नॉलेज के बेसिस पे आज हम एक कंक्लूजन निकाल रहे हैं, अनुमान।
अब हम आते हैं उपमान पे। उपमान का मतलब होता है कंपेयर करना। तो उपमान प्रमाण के अंदर हम सिमिलर चीजों को कंपेयर करके इस नॉलेज को समझते हैं। ये जनरली हम यूज करते हैं जब हमें किसी को समझाना होता है कोई चीज एंड उस पर्सन ने वो एग्जैक्ट चीज तो देखी नहीं है, अब हम उसको कैसे उस चीज के बारे में समझाएंगे। लाइक like अगर हमें बताया जाता है मार्स का एनवायरनमेंट कैसा है, तो मार्स के एनवायरनमेंट को बोला जाता है डेजर्ट के जैसा है। हमें डेजर्ट क्यों बताया गया? क्योंकि हम जानते हैं डेजर्ट कैसी होती है। इसी तरह से अगर आप किसी को बताना चाहते हो कीवी का टेस्ट कैसा होता है, कीवी फ्रूट सपोज किसी ने नहीं खाया है, किसी फ्रेंड ने नहीं खाया है एंड आप उसको बताना चाहते हो कीवी फ्रूट होता कैसा है, टेस्ट कैसा करता है, तो आपने उसको बोला ग्रेप्स के जैसा उसका टेस्ट होता है, उसी जैसा खट्टा होता है। तो ये आप क्या कर रहे हो, उपमान प्रमाण का यूज कर रहे हो, मतलब आप कंपैरिजन से समझा रहे हो, कंपैरिजन के बेसिस पे समझा रहे हो। That means एक चीज समझने के लिए आपने उसको रिलेट किया विद सम अदर थिंग। जैसे हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि आप अपने अमेरिकन फ्रेंड को समझाना चाहते हो कि इंडियन इंडिया में बफलो, एशियन बफलो कैसी होती है, राइट right? तो अगर आप अपने अमेरिकन फ्रेंड को बफलो के बारे में बताना चाहते हो तो आपने उसको रिलेट किया बाइसन से। अमेरिका में बाइसन जैसी होती है, तो आपने अपने फ्रेंड से बोला जैसे आपके यहाँ बाइसन होती है वैसे ही हमारे यहाँ बफलो पाई जाती है। तो आपका जब फ्रेंड अमेरिका से इंडिया आया तो उसने देखा बफलो को, तो वो फौरन से समझ गया कि यही वो एनिमल है जिसके बारे में मेरा फ्रेंड बात कर रहा था। तो ये उपमान प्रमाण है जहां पर हमने नॉलेज कैसे दी, कंपेयर करा के, कंपैरिजन के थ्रू हमने नॉलेज दी है। नेक्स्ट आता है शब्द प्रमाण। शब्द प्रमाण होता है वो नॉलेज जो हमें वर्ड से, वर्बल टेस्टिमनी से मिले। शब्द मतलब हर नॉलेज हमने हमेशा देख के या कंपेयर करके नहीं रिसीव करी है। बहुत सारी नॉलेज ऐसी है हमारी लाइफ में जो हमें या तो हमारे फ्रेंड ने दी है, या हमारी फैमिली के किसी एल्डर ने दी है, या हमें कोई नॉलेज हमारे टीचर्स से मिली है। तो कोई भी ट्रस्टेड पर्सन जो आपको नॉलेज दे रहा है, वो नॉलेज अगर आपको वर्ड्स के थ्रू मिल रही है तो उसको हम शब्द प्रमाण के अंदर रखते हैं, राइट। तो वो नॉलेज जो हम रिसीव कर रहे हैं थ्रू वर्बल टेस्टिमनी, किसी भी ट्रस्टेड पर्सन से अगर आप कोई ज्ञान ले रहे हो in the form of words, that comes under शब्द प्रमाण। नेक्स्ट आता है अर्थापत्ति। अज्यूम करते हो जहां आप इंप्लाई करते हो, मतलब वो चीज जो आप देख नहीं रहे हो, राइट, बट हम अज्यूम कर रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा। एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस अर्थापत्ति के ऊपर बने हैं, जैसे कि अभी एक क्वेश्चन मैंने आपको कल ही लॉजिकल रीजनिंग के रिवीजन में कराया था कि राहुल के पेरेंट्स ने उसको कभी घर में पढ़ते हुए नहीं देखा, उसके टीचर्स ने उसको क्लास में कभी भी सिंसियर होके पढ़ाई करते हुए नहीं देखा, लेकिन फिर भी उसके एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं। तो हम ये इम्प्लाई करते हैं कि वो छुप छुप के पढ़ता होगा, हम ये मानते हैं कि वो छुप छुप के पढ़ता होगा, ये अर्थापत्ति है, आप मानते हो। जैसे एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, फैट सेंट, ठीक है, मोटा सेंट, वो हमेशा जो है कहता है मैं अनशन में फास्ट पे रहता हूँ, मैं खाना नहीं खाता हूँ, बट ये सेंट तो मोटा है। तब हमने इम्प्लाई किया ये रात को छुप छुपा के खाता होगा। तो this is what, this is again your, this is again your अर्थापत्ति, जहां पर हम इम्प्लाई कर रहे हैं। ये दोनों ही आपके UGC NET में क्वेश्चंस पूछे गए थे, जहां पर आपको बोल रहे हैं ये ऐसा है, लेकिन हम उसके बेसिस पे ये अज्यूम कर रहे हैं। तो जब आप अज्यूम कर रहे हो, आप इम्प्लाई कर रहे हो, दैट इज अर्थापत्ति। अर्थापत्ति मतलब knowledge gain through seeing the relation between cause and effect, जहां पर हमने वो चीज देखी तो नहीं है एग्जैक्टली, लेकिन हाँ कोई और चीज हम देख रहे हैं जिसके बेसिस पे हम ये अज्यूम कर रहे हैं। हमने ये तो नहीं देखा वो पढ़ाई करता था, लेकिन हमें पता है कि वो उस, हम ये देख रहे हैं कि उसके मार्क्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, इसलिए हम बोल रहे हैं क्या कि ये, अ, पढ़ाई करता होगा छुप छुपा के। फैट सेंट को किसी ने खाना खाते हुए नहीं देखा, लेकिन क्योंकि वो फैट है तो इसलिए ये माना जा रहा है कि ये हो रहा होगा, तो ये अर्थापत्ति है। एंड नेक्स्ट होता है अनुपलब्धि। अनुपलब्धि मतलब कोई चीज का एब्सेंस आपको कोई नॉलेज दे, किसी चीज का एब्सेंस। अब किसी चीज का एब्सेंस हमें कैसे नॉलेज दे सकता है? तो एब्सेंस हमें इस तरह से नॉलेज दे सकता है कि आपसे मैं बोलूं कि भाई मैं अपने घर से निकलूंगी तो मैं तुम्हें मिस्ड कॉल मार दूंगी। आपने अपना फोन उठा के देखा और आपने देखा मेरा कोई भी मिस्ड कॉल नहीं है, तो आप ये मान गए कि अभी ये घर से नहीं निकली है। कोई आपसे बोले कि UGC NET का भी, अ, फॉर्म आउट नहीं हुआ है, तो ये कैसे कोई नॉलेज बोल रहा है, दे रहा है आपको कि ये चीज़ नहीं हुई है? क्योंकि आप UGC NET के वेबसाइट पे जाओगे, चेक करोगे, वहां पे फॉर्म्स की कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, मतलब किसी चीज़ के ना होने से आपको एक नॉलेज मिल गई। इट इज अनुपलब्धि, राइट। अनुपलब्धि मतलब किसी चीज़ के एब्सेंस से हमें क्या मिल रही है, एक नॉलेज मिल रही है। तो ये आपके सिक्स types of praman है। प्रत्यक्ष, जहां पर हम चीज़ों को खुद देख रहे हैं, देन अनुमान, अपने प्रत्यक्ष के बेसिस पे हम एक नॉलेज डिराइव कर रहे हैं, उपमान जहाँ पे हम कंपेयर कर रहे होते हैं, शब्द वर्ड से जो नॉलेज रिसीव करी है, अर्थापत्ति जहां पर हम एक चीज देख के किसी चीज के बारे में अज्यूम कर रहे हैं, एंड आपका अनुपलब्धि जहां पर किसी के एब्सेंस के से आप एक नॉलेज, एक ज्ञान निकाल रहे हो, right. So these are the six types of praman. अब हमारे क्वेश्चंस जो बनते हैं डायरेक्ट या तो प्रमाण पे बनते हैं, जैसे मैंने अभी आपको कुछ एग्जांपल्स दिए, या इस तरह से भी आपके क्वेश्चंस बनते हैं कि आपसे पूछा है कि कौन सा स्कूल ऑफ लॉजिक, राइट, नहीं, the school of logic comparison which रफली करस्पॉन्ड्स टू एनालॉजी। हम क्या कर रहे हैं, करस्पॉन्ड, uh, हमारी जो एनालॉजी हो रही है मतलब कंपैरिजन हो रहा है, ये कौन से प्रमाण में होगा, तो इसका आंसर क्या होगा। अभी हमने पढ़ा कंपैरिजन उपमान में करते हो, तो इस तरह के भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं, या तो स्टेटमेंट्स दिया होगा या आपसे मीनिंग पूछेगा, राइट। तो next, according to which praman knowledge gained through seeing the relationship between cause and effect. अभी हमने पढ़ा रिलेशनशिप हम किसमें देखते हैं, अर्थापत्ति में देखते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह के आपके क्वेश्चंस एग्जाम में बनेंगे। या तो आपसे डायरेक्ट स्टेटमेंट दी होगी और बोलेगा ये कौन से प्रमाण में होगा, और इट कुड बी कि they are giving you, uh, the meaning, the, the definition, और आपसे वो पूछेगा ये कौन सा है, ठीक है। सो प्रमाण से जैसे भी क्वेश्चन आएंगे आप कर लोगे अगर आपके प्रमाण के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। तो इसके बहुत शॉर्ट नोट्स बना लेना, जैसे शॉर्ट में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है वैसे शॉर्ट नोट्स आप अपने बना के रेडी रखना, पढ़ के जाना जरूर से, बिकॉज एग्जामिनेशन में यहाँ से आपके क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही था। I hope you have liked and enjoyed this video. Again, comment ज़रूर से बताना कमेंट्स में कि कैसी लगी है वीडियो। मैं आपसे मिलती हूँ अनदर शॉर्ट वीडियो कॉन्सेप्ट में। Thank you so much.